वेलकम फ्रेंड्स, मैं प्रशांत त्रिपाठी स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम कुछ इंग्लिश ग्रामर के इंपॉर्टेंट रूल्स पढ़ेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको वो पसंद आएंगे और वो रूल्स कंटेंट मैंने इतना अच्छा सेलेक्ट किया है कि वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लेट्स बिगिन। सो सबसे पहले बात करते हैं, देखिए ऐसे जनरली किसी भी चीज़ के आगे दा नहीं लगता है, पर रूल है कि जब भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स का नाम आएगा तो उनके नाम के आगे दा लगेगा। जैसे कि he began to play the piano, I bought the harmonium, ठीक है, ऐसे he wants to learn how to play the flute, he compose the song with the help of the harmonium. अच्छा, अगला रूल है रूल टू, जो कि बोथ का प्रयोग होता है वो केवल पॉजिटिव वाक्यों में किया जाता है। बोथ का प्रयोग नेगेटिव सेंस में नहीं कर सकते। जैसे कि both Ram and Shyam were reading in the room, positive sense है, पढ़ रहे थे, अच्छी बात है, बोथ का यूज़ होगा। पर अगर यहीं पे ये करना चाहेंगे both Ram and Shyam were not reading in the room, ये गलत हो जाएगा ग्रामर्स के रूल के हिसाब से। बोथ के साथ नेगेटिव का यूज़ नहीं होता है। तो फिर किसका यूज़ करेंगे? फिर यूज़ करेंगे हम neither Ram nor Shyam were reading in the room. अगला रूल देखते हैं, यदि प्रॉपर नाउन के बाद कॉमन नाउन का प्रयोग प्रॉपर नाउन के अपोजिशन में हुआ हो तो उस कॉमन नाउन के पहले दा का प्रयोग होगा। जैसे कि Bhopal the capital of Madhya Pradesh. तो यहाँ पे क्या हुआ, अगर आप वैसे रूल से भी देखें कि जो दा है वो स्पेशली ही लगता है तो स्पेशल बन गया ना। जैसे Sardar Patel the iron man, Bathinda the city of lakes, Lal Bahadur Shastri the man of peace, Taj Mahal the symbol of love. उसके बाद अगले रूल की बात करते हैं। देखिए बिसाइड, बिसाइड और बिसाइड्स दो लगभग सिमिलर वर्ड्स हैं। शायद मैंने इसे अपने सिमिलर वर्ड्स वाली सीरीज में भी कवर किया है। तो बिसाइड का मतलब होता है नज़दीक, किसी के नज़दीक या किसी के बगल में। जैसे कि post office is beside town hall, या फिर he was sitting beside his brother. जबकि बिसाइड्स का अर्थ होता है इन एडिशन टू, के सिवाय, किसी के अतिरिक्त। I have a car besides a bike, मेरे पास कार भी है बाइक के अलावा। या फिर he had no one with him besides his friend, या फिर besides apple he bought grapes, है ना। उसके बाद अगली बात करते हैं। देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग भविष्य में होने वाले कार्यक्रम, निर्णय, पूर्व निर्धारित योजना का बोध कराने के लिए भी होता है और इससे फ्यूचर टाइम का बोध होता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है फ्यूचर, ऐसी फ्यूचर टेंस जो कि एक किसी प्लान का हिस्सा है, जो कि बहुत ही जल्द होने वाले हैं, तो उस, उसका भी हम यूज़ करते हैं। जैसे कि the plane lands at eleven A M. अब देखिए ये क्या है, ये एक रूटीन है, सॉरी ये एक प्लान है कि प्लेन आएगा तो वो ग्यारह बजे उतरेगा और ये आज ही हो रहा है, तो फ्यूचर टेंस को शो कर रहा है। The prime minister reaches here tomorrow. अब प्राइम मिनिस्टर साहब आ रहे हैं तो ये कोई प्लान नहीं होगा उनका, ऐसे तो है ना घूमते घूमते पहुंच गए वो। We go to New Delhi next month, ये भी हमारा प्लान का हिस्सा है, नियर फ्यूचर की बात है। They leave for Paris next week, ये भी प्लान है। When does the school open again, ये भी एक प्लान है। समझ गए आप।
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए मैटेरियल नाउन जो होता है उसकी गिनती नहीं की जा सकती। इसको क्या कह सकते हैं, इसको केवल हम नाप सकते हैं या फिर इसको तोल सकते हैं, वेट कर सकते हैं। तो मैटेरियल नाउन के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। मैटेरियल नाउन जो होती है उसके साथ वर्ब आएगी, वो हमेशा सिंगुलर आएगी। मैटेरियल नाउन के साथ आर्टिकल का यूज़ नहीं किया जाता है। जैसे कि gold is precious, silver is white, water is necessary for life. But material noun के साथ हम आर्टिकल का यूज़ तभी कर सकते हैं, मतलब दा का यूज़ तभी कर सकते हैं जब उसका प्रयोग किसी खास परिस्थिति में हो। जैसे कि the gold he purchased last year was pure, या फिर द गोल्ड ऑफ इंडिया। अब यहाँ पे द गोल्ड ऑफ इंडिया हो गया तो वो क्या हुआ, वो एक स्पेशल कंडीशन बन गई। किसी हम पर्टिकुलर कंट्री के बारे में बात कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर गोल्ड के बारे में, the gold of India is of finest quality, है ना। चलिए आगे चलते हैं। देखिए जब मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग से पहले लास्ट, एवरी या नेक्स्ट ना लगाया गया हो तो उनके पहले दा का प्रयोग किया जाता है। या फिर जब मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग से पहले अगर लास्ट, एवरी या नेक्स्ट लगा दिया जाता है तो दा का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। जैसे कि he gets up in the morning, वो सुबह खड़ा हो जाता है। The play, they play badminton in the morning. अब he had taken a siesta in the afternoon, right. तो she had taken snacks in the afternoon. They went for a walk in the morning, in the evening. They went to a canal in the evening. अब एग्जाम्पल वो वाले लेते हैं कि last, last morning I go for a run, I had gone for a run, okay, हो जाएगा। देखिए जब हम कोई काम किसी से करवाते हैं तो हम वॉक में क्या करते हैं, हैज़ या गेट का यूज़ करते हैं। अगर गेट करते हैं तो गेट में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। जैसे कि Raju gets the utensils cleaned, या फिर I, I gets the work done, है ना, he got the car repaired. चलिए अगला देखते हैं। चलो हो चुका था। अच्छा देखिए कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं, हमने अपना प्रीपोजिशन वाला वीडियो भी किया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें से पूरी पूरी संभावना आने की, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो ज़रूर देखिए। हमारे चैनल पर कंटेंट बहुत अच्छा ही मिलेगा आपको। तो कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनको, जिनके साथ प्रीपोजिशन यूज़ नहीं होता, जो कि है order, resemble, investigate, reach, discuss, accompany, regret. इन शब्दों के गलत और सही प्रयोग नीचे वाक्य में देखे। जैसे कि he ordered for a cup of tea ना, he ordered a cup of tea. इन जितने भी ये हैं सेंटेंस, इनके बाद यूज़ ही नहीं होता है प्रीपोजिशन का। जैसे resemble, he resembles his brother, preposition गलत है। Investigate, the authorities are investigating the matter, okay, they have reached in the bus stand, they have reached the bus stand, they have discussed about the problem. अच्छा देखिए अब ऐसा क्यों होता है, आप बता सकते हैं क्या? बस ये जस्ट रूल है कि नहीं? देखिए इस दुनिया में जस्ट कुछ भी नहीं होता, और खासकर एजुकेशन में। ये इसलिए है क्योंकि ऑर्डर का जो मतलब होता है वही होता है किसी चीज़ की आपने बुकिंग कर दी या फिर ऑर्डर करते हैं ना, या फिर कोई चीज़ का आपने आदेश दिया। केवल आदेश नहीं होता है, आदेश देना तो प्रपोजिशन का मतलब ही नहीं रहा। रिजेंबल का मतलब होता है किसी चीज़ के साथ मेल खाना, मेल खाना। अब अगर वो मेल खाता है तो फिर वहाँ पे प्रीपोजिशन की ज़रूरत ही नहीं रही। अगर केवल मेल होता तो रिजेंबल हो सकता था ना। इन्वेस्टिगेट का मतलब होता है छानबीन करना। अगर इन्वेस्टिगेट का मतलब केवल छानबीन होता तो वहाँ पे प्रीपोजिशन का यूज़ हो सकता था, वहाँ पे संभावना बनती थी, पर इसका मतलब ही होता है इसलिए हर चीज़ का रीच का मतलब क्या होता है? रीच का मतलब होता है किसी स्थान पे पहुँच जाना। अब वो पहुँच जाना, समझ रहे हैं आप? डिस्कस का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में डिस्कस करना, है ना। अकम्पनी मतलब किसी के साथ जाना, रिग्रेट पछतावा करना, मीनिंग की वजह से ऐसा होता है। अच्छा देखिए कुछ ऐसे हैं, देखिए बीइंग, जैसे एग्जाम्पल आप देखिए, being a rainy day he has not gone to school, क्योंकि ये बरसात का दिन था वो स्कूल नहीं गया, ये इसका मतलब होना चाहिए, पर ये सेंटेंस सही नहीं है क्योंकि बीइंग से पहले कोई नाउन या प्रोनाउन नहीं आया है। इस बात को ठीक करने के लिए बीइंग से पहले कोई नाउन या प्रोनाउन लगाना चाहिए। जैसे कि आपको याद रखना चाहिए कि पार्टिकल से पहले कोई नाउन या प्रोनाउन अवश्य आना चाहिए, अगर नहीं आता तो यह गलती होती है। ऊपर दिए गए वाक्य में बीइंग एक पार्टिकल है और इसके आगे कोई नाउन या प्रोनाउन लगा होना चाहिए, जैसे कि नीचे दिए गए वाक्य में it being a rainy day he has not gone to school, क्योंकि यह बरसात का दिन था इसलिए स्कूल नहीं गया। The day being rainy he has not gone to school. आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा देखिए शिप, शिप के बारे में तो हम सभी बहुत जानते हैं, और खासकर डिफेंस एस्पिरेंट शिप को अगर नेवी में जाना है तो शिप पे जाना है। लेकिन आप जानते हैं कि शिप की जो प्रीपोजिशन होती है वो सी होती है। शिप की जो प्रीपोजिशन होती है वो सी होती है। आप अगर कभी न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो जैसे I N S Vikramaditya का भी नाम आता है, इतना बड़ा शिप है अपने आप में, उसके भी हमेशा सी आती है, है ना। जैसे कि जो जैसे भोजन सामग्री होता है ना, फूड पार्टिकल्स, उनके नाम के आगे हम दा का यूज़ नहीं करते, जैसे देयर इज़ एग, है ना, ही रिलाइसिस रिलाइसिस राइट। लेकिन जब हम कभी स्पेशल फूड की बात करते हैं ना तो वहाँ पे आर्टिकल का यूज़ हो जाता है। जैसे कि the dinner we took at the Novelty restaurant was superb, he didn't take the coffee because it was not hot. या फिर the dinner we have at President House was superb. जब एक ही सब्जेक्ट के दो कार्य एक साथ किए जाएं या एक कार्य दूसरे कार्य के तुरंत बाद किया जाए तब वाक्य में प्रथम कार्य के लिए प्रेजेंट पार्टिसिपल का प्रयोग होता है, जैसे कि निम्न वाक्यों में they saw the police and ran away, seeing the police they ran away, he opened the book and started reading it, opening the book he started reading it, they jumped up and run away, है ना, jumping up they ran away. देखिए अगर जैसे प्रॉपर नाउन को हमको प्लूरल में प्रेजेंट करना हो तो प्रॉपर नाउन से पहले दा का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि अब गुप्ता, गुप्ता एक आपको पता था एक वंश है हिस्ट्री में हमारी, है ना, तो द गुप्तास है वो पंडा स्कूल, ओ सॉरी यहाँ पे तो कोई गुप्ता जी की बात कर रहे हैं। The Sindhus have not sown paddy this time, the Sharmas will not attend the marriage party. आप केवल शर्मास नहीं करेंगे यहाँ पे द शर्मास, क्योंकि प्लूरल में मतलब पूरे शर्मा जी के खानदान वाले कोई नहीं आएंगे। The Ellis have shifted to a new city, अब एलिस किसी का सरनेम होगा। द अरोरास, द ढिल्लोस, समझ गए होंगे आप। अच्छा, पर्व ऋतुओं के नाम के पहले आर्टिकल नहीं लगता है, जैसे कि he was celebrating Christmas, he goes to Mussoorie in summer, his college will open in winter. Diwali आने वाली है, Diwali celebrated in many parts of the world, leaves fall off trees in autumn. मतलब जब भी कोई सीज़न या फेस्टिवल का नाम होगा तो वहाँ पे कुछ नहीं आता है, मीन्स आर्टिकल नहीं आता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है सब्सक्राइब कीजिए, कंटेंट में मुझे तो लगता है दम था, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। अगर आपको कोई भी कमी लगती है, आपका जो ओपिनियन है वो कमेंट सेक्शन में राइट डाउन राइट डाउन कीजिए। मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूँ कि आप जाके और भी प्लेलिस्ट देखेंगे हमारे चैनल पे, कंटेंट बहुत अच्छा होगा, ये मैं गारंटी कर सकता हूँ हंड्रेड परसेंट। तो एक बार चेक कीजिए, आपकी नॉलेज में इम्प्रूवमेंट ही होगा। कोई भी सजेशन, थैंक्स।